हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है तौफीक और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Lakshya Studios. तो आज हम देखते हैं कि कैसे हम coreldraw में बैकग्राउंड को हाइड कर सकते हैं या remove कर सकते हैं। एक्चुअल में हम करेंगे हाइड, लेकिन वो remove करने जैसा ही होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। कई बार कैसा होता है, हमारे पास coreldraw ही है, फोटोशॉप वगैरह नहीं है या कोई ऐप नहीं है, तो हमें coreldraw में किसी वजह से coreldraw में ही बैकग्राउंड को remove करना है या हाइड करना है, तो बहुत ही ईजी टेक्निक से हम इसको remove कर सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम देख लेते हैं, यहाँ पे एक इमेज है, तो इसको मैं बैकग्राउंड दे देता हूँ। मतलब आ, समझ में आने के लिए मैं क्या करता हूँ, इसके पीछे एक मैं शेप ड्रॉ कर देता हूँ और इसको कोई कलर दे देता हूँ, जैसे कि ये है। लेकिन मुझे अभी ये वाला जो बैकग्राउंड है इसको सपोज़ मैंने कोई इफेक्ट दिया, तो इफेक्ट्स में मैं जाता हूँ और थ्री डी इफेक्ट्स, कोई भी इफेक्ट आप दे सकते हो। देखिए ये कुछ इस तरह से इफेक्ट मैंने दिया, लेकिन जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे ये जो एरिया है वो वाइट आ गया, जो कि हमें नहीं चाहिए था। अगर हम सेम इफेक्ट किसी ऑब्जेक्ट पे यूज़ करें, जैसे कि मैं ये कलर दे लेता हूँ और यहाँ से अगर मैं करूँ तो ये ट्रांसपेरेंट आ जाता है यहाँ पे ऑब्जेक्ट के ऊपर। लेकिन क्योंकि ये इमेज है इसलिए यहाँ पे क्या आया, ये वाइट बैकग्राउंड आया। तो ये अगर हमें नहीं चाहिए तो ईजी है, Power Clip का हम यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले तो पेन टूल, पेन टूल से हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको ड्रॉ करेंगे, ट्रेस करेंगे यहाँ पे। तो कुछ इस तरह से ट्रेस करके ये देखिए यहाँ पे इसको मैं और इसको जो यहाँ पे शेप टूल है, शेप टूल का यूज़ करके मैं क्या करता हूँ, पूरा ही सिलेक्ट कर लेता हूँ और इसको कर्व कर देता हूँ। सारे नोड जो है वो कर्व में कन्वर्ट हो जाएंगे और इसको फिनिशिंग टच दे देता हूँ, ये कुछ इस तरह से। और ख्याल रखिएगा कि जो आउटलाइन है वो थोड़ी सी अंदर की तरफ हो, मतलब कुछ जो भी एरिया है वो बाहर ना जाए, अंदर की ओर ही आए, थोड़ा सा हल्का सा देखिए ऐसे अंदर की ओर आए तो बेहतर होगा। तो हमने यहाँ पे क्रिएट कर दिया, ये देखिए। तो Power Clip, Power Clip अगर आपको पता नहीं है तो Power Clip से हम क्या कर सकते हैं, देखिए कोई भी शेप हमने क्रिएट किया और ये देखिए ये है इमेज, तो इसको हल्का सा मैं इसको बड़ा कर देता हूँ, इमेज को साइज इसकी इंक्रीज़ कर देता हूँ। तो यहाँ पे अगर हम राइट क्लिक करें Power Clip इनसाइड, और ये सेम यहाँ पे भी होता है ऑब्जेक्ट में, ये देखिए Power Clip यहाँ से भी कर सकते हैं, लेकिन इजी क्या है, यहाँ से राइट क्लिक कीजिए, Power Clip इनसाइड, और यहाँ पे देखिए ये ऐसे, और यहाँ से एडजस्ट भी कर सकते हैं कुछ इस तरह से। तो ये Power Clip की कंसेप्ट है। तो इसीलिए हमने क्या किया यहाँ पे ये वाला जो ये देखिए ये हमने सर्कल कर दिया। तो एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे मैं कलर दे देता हूँ ताकि आपको समझ में आए। ये हमने बना लिया, तो ये इमेज है, इमेज पे मैं राइट क्लिक करता हूँ और Power Clip इनसाइड इसके अंदर, तो कलर कोई मैटर नहीं करता, अगर उस पर कलर ना भी हो तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो ये, और इसके आउटलाइन भी मैं remove कर देता हूँ तो ऐसा लगेगा, ये देखिए।
अभी ये यहाँ पे जो ये रेड है वो अंदर का कलर दिख रहा है, तो कलर भी मैं बंद कर देता हूँ। देखिए कुछ इस तरह से। अगर आपको वापस यहाँ पे चेंज करना है तो शेप टूल से आप चेंज कर सकते हो। थोड़ा सा अंदर वगैरह अगर आपको लेना है तो आप ऐसे कर सकते हो। देखिए कुछ इस तरह से ये। तो जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे क्लिक करने के बाद देखिए ये Power Clip है तो ये ऑप्शंस आते हैं एडिट। तो ये हमारी ओरिजिनल इमेज है जहाँ जहाँ पे ये बैकग्राउंड है और इसको हमने ये Power Clip करके इसको remove कर दिया। तो कुछ इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, एक्चुअल में हम remove नहीं कर रहे हैं, हम हाइड कर रहे हैं, लेकिन हमारा काम हो जाएगा क्योंकि ये प्रिंटिंग में नहीं आएगा जहाँ पे भी हम यूज़ करने वाले। तो कुछ इस तरह के इफेक्ट जहाँ पे होंगे तो किसी वजह से अगर हम दूसरे एप्लीकेशन यूज़ नहीं कर पा रहे हैं तभी ये लास्ट ऑप्शन करके हम यहाँ से remove कर सकते हैं। लेकिन आपको पता तो है कि फोटोशॉप में ही सबसे अच्छा बैकग्राउंड remove होता है, लेकिन अगर लास्ट ऑप्शन वो ऑप्शन नहीं है तो यहाँ से हम Power Clip का यूज़ करके बैकग्राउंड को हाइड या remove कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ कि वीडियो आपको यूज़फुल लगा होगा, आप ज़रूर ये ट्राई करके देखिएगा। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो यूज़फुल लगे तो लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and see you see you.